Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd third semester according to Kanpur University, जो आपका पेपर फर्स्ट है जिसका नाम है विद्यालय नेतृत्व एवं प्रबंधन, स्कूल मैनेजमेंट एंड लीडरशिप। इसकी 11 क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं। आज ये क्लास नंबर हमारी 12 रहेगी। अगर आपने ये 11 क्लासेस नहीं देखी हैं तो पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, सीक्वेंस से सभी क्लासेस आप देख सकते हैं। आज की क्लास नंबर 12 और बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके सामने, विद्यालय वातावरण का अर्थ एवं परिभाषा क्या होती है। देखिए, स्कूल वातावरण के लिए इसका पर्यायवाची शब्द पर्यावरण का भी प्रयोग किया जाता है। एटमॉस्फेयर और एनवायरनमेंट ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि दोनों सेम है। वातावरण के लिए हम पर्यावरण शब्द का भी प्रयोग करते हैं। पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर के बना है, एक तो आपका परि है, दूसरा आवरण है। ठीक है, तो परि और आवरण क्या बना? परि और आवरण से मिलकर के बना पर्यावरण, यानी कि परि प्लस आवरण। यहाँ पे परि का अर्थ क्या हो जाएगा? चारों ओर। आवरण का अर्थ है ढका हुआ, यानी कि घेरने वाला। ये चीज इतनी आप हमेशा से पढ़ते चले आए हैं, आपको पता भी है। ओके, और देखिए इस प्रकार पर्यावरण या वातावरण वह वस्तु है जो व्यक्ति को चेतन या अचेतन रूप से चारों ओर से ढके हुए हैं। यानी कि चेतन अचेतन का मतलब है जाने अनजाने में, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जो चीज हमको दिखाई दे रही है वो भी हमको ढके हुए, कुछ चीजें हमको ढक तो रखी हैं लेकिन वो हमको दिखाई नहीं दे रही हैं। ओके, तो इस प्रकार से जो हमारा पर्यावरण है वो एक ऐसी वस्तु है जिसने हमें जाने अनजाने में कहीं ना कहीं से उसने हमें कवर कर रखा है। मानव विकास में अगर बात करें तो मानव विकास में स्कूल पर्यावरण का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अनुकूल वातावरण में व्यक्ति का स्वाभाविक विकास होता है। अगर व्यक्ति के अकॉर्डिंग अनुकूल एटमॉस्फेयर है तो उसका अच्छा विकास होता है, अच्छा डेवलपमेंट होता है। और प्रतिकूल, प्रतिकूल का मतलब है अपोजिट, प्रतिकूल वातावरण में उसका विकास कुंठित हो जाता है। भाई अनुकूल का मतलब है कि जैसे आपको जो सुविधाएं चाहिए सुविधाएं मिल रही हैं, आपके अकॉर्डिंग आपकी हवा पानी आपको मिल रहा है, आपका समाज आपके अकॉर्डिंग है, ठीक है, आप समाज में अच्छे से समायोजन कर पा रहे हैं, हर चीज़ आपके अकॉर्डिंग है, आपको अच्छा पौष्टिक आहार मिल रहा है, आपका घर परिवार का वातावरण अच्छा है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है आपका डेवलपमेंट होता चला जाएगा। लेकिन आप एक ऐसे एटमॉस्फेयर में रह रहे हैं जो आपके प्रतिकूल है, जो आपके अपोजिट है, आपकी आपके अकॉर्डिंग, यानी कि आप ऐसे समाज में रह रहे हैं जिसमें आप एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं और आपको पौष्टिक भोजन नहीं मिल पा रहा है या पौष्टिक चीज़ें नहीं मिल पा रही है, या जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ का एटमो वहाँ की जो हवा पानी है वो भी शुद्ध नहीं है, तो जाहिर सी बात है आपका जो डेवलपमेंट है वो कुंठित हो जाएगा। ओके, इस प्रकार सामाजिक और मनोवैज्ञानिक दृष्टि से वातावरण के अंतर्गत वे सभी तत्व सम्मिलित किए जाते हैं जो व्यक्ति के जीवन यानी कि गर्भाधान से मृत्यु तक, कह सकते हैं वूम्ब टू टोम्ब, यानी कि गर्भ से कब्र तक, उसके व्यवहार और सामाजिक संबंधों को प्रभावित करते हैं। चाहे वो सामाजिक हो या फिर साइकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो एटमॉस्फेयर के अंतर्गत वो सभी चीज़ें इंक्लूड की गई हैं जो हमें प्रभावित करती हैं, चाहे वो हमारा भोजन हो, हमारे पेरेंट्स हो, हमारा रहन सहन हो, है ना, जो भी चीज़ है जिसका हम पर प्रभाव पड़ रहा है उन सभी को इसमें इंक्लूड किया गया है। इसी कारण मनोवैज्ञानिक इसे सामाजिक वंशानुक्रम भी कहते हैं। क्या नाम दिया गया है? सामाजिक वंशानुक्रम, यानी कि समाज से मिलने वाला जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसका हम पर प्रभाव पड़ता है, उसी के अकॉर्डिंग हम बन जाते हैं। हम अगर अच्छे समाज में रह रहे हैं तो जाहिर सी बात है हम भी अच्छे बन जाते हैं। हम चोरों के बीच रह रहे हैं तो लगभग हम भी चोर ही बन जाएंगे, है ना। तो इस तरीके से वातावरण के तत्वों के अंतर्गत वे सभी भौतिक और मनोवैज्ञानिक उद्दीपन आते हैं जिसमें प्राणी गर्भाधान से लेकर के जीवन पर्यंत प्रभावित होता रहता है। जीवन पर्यंत यानी कि जब तक कब्र तक नहीं पहुंच जाता तब तक वो प्रभावित होता रहता है, चीजों का उन पर प्रभाव पड़ता रहता है। परिस्थितियां, ऊर्जा परिवर्तन, वस्तुएं और घटनाएं, वैद्युत झटका और ध्वनि तरंगें, अध्यापक का कंट्रोल, मित्रों की प्रार्थना आदि ऐसे तत्व हैं जो व्यक्ति को प्रभावित करते हैं। भाई चाहे कोई भी कंडीशन हो, ऊर्जा परिवर्तन हो, कोई भी वस्तुएं हो या घटनाएं हैं, या फिर वैद्युत झटका, बिजली का झटका हो, ठीक है, या ध्वनि की तरंगें हो, टीचर का कंट्रोल हो, मित्रों की प्रार्थना हो, दोस्तों की प्रार्थना हो, इन सभी चीज़ों को हम पर प्रभाव पड़ता है। इस प्रकार से वह सब कुछ वातावरण ही है जो व्यक्ति को प्रभावित करता है। अब जैसा कि जे अब जैसे हम कहते हैं कि आप अपने चारों तरफ स्कूल्स देख रहे हैं, बिल्डिंग्स देख रहे हैं, फैक्ट्रीज देख रहे हैं, सब कुछ तो वातावरण में, सब कुछ पर्यावरण के अंतर्गत आ जाता है। जे एस रॉस कहते हैं वातावरण कोई बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। पी जिसबर्ट कहते हैं कि वातावरण वो सब कुछ है जो किसी वस्तु के चारों ओर से घेरे रहता है, जो किसी वस्तु को चारों ओर से घेरे रहता है और उस पर अपना प्रत्यक्ष प्रभाव भी डालता है। वुडवर्थ कहते हैं कि वातावरण में वे सब बाहरी तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को जीवन आरंभ करने के समय से प्रभावित किया। जैसे ही उसका जीवन आरंभ होता है उसका उस पर प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है। आगे समझते हैं, देखिए पॉइंट कहता है विद्यालय पर्यावरण संकल्पना में ये मान्यता है कि जिस तरह व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है और उसके संपर्क में आने वाला व्यक्ति किसी न किसी प्रकार प्रभावित होता है। देखिए जिस तरह व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है और उसके संपर्क में आने वाला व्यक्ति किसी न किसी प्रकार प्रभावित होता है, यानी कि जैस, जैसी संगत वैसी रंगत, है ना। आप जिस प्रकार के व्यक्ति के साथ रहेंगे उसका प्रभाव आप पर पड़ेगा, ठीक है। आप, आपके मित्र अच्छे हैं तो आप भी अच्छे बनेंगे। आपके दोस्त ऐसे हैं जिनको रोज क्लास से बाहर मुर्गा बना दिया जाता है तो आप भी क्लास से बाहर मुर्गा बना दिए जाएंगे, क्योंकि आप उनके साथ रहते हैं, जाहिर सी बात आप भी शैतानी करेंगे, ठीक है। आपके दोस्त अच्छे हैं, पढ़ने लिखने वाले हैं, तो आप भी उनको देख करके पढ़ेंगे। तो कह सक कहने का मतलब है कि जैसा उसका व्यक्तित्व होगा उसका प्रभाव आप पर भी पड़ेगा। ठीक उसी प्रकार विद्यालय का भी एक व्यक्तित्व होता है और विद्यालय के संपर्क में आने वाले हर व्यक्ति व्यक्ति, हर व्यक्ति बालक, हर व्यक्ति बालक को वह प्रभावित करता है, चाहे कोई व्यक्ति हो अथवा बालक हो, सबको प्रभावित करता है। भाई हमारे अगर हमारा स्कूल अच्छा है, एटमॉस्फेयर अच्छा है, डिसिप्लिन अच्छा है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है हम भी डिसिप्लिन में रहेंगे और वो सब चीज़ें हम सीखेंगे। ओके, ये हो गया विद्यालय वातावरण। अब आते हैं पॉइंट पर, हमारा जो स्कूल एनवायरनमेंट होता है उस पर कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिनका प्रभाव पड़ता है। प्यारे दोस्तों आज थोड़ा फास्ट चल रहे हैं, फटाफट कंप्लीट करते हैं, फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ेंगे। ये सिलेबस कंप्लीट करने के बाद क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है, एग्जाम आपका बहुत जल्दी होगा। कैंपस वाले जो BED थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, कैंपस वालों का एग्जाम 2 दिसंबर से लगा हुआ है, कैंपस वालों का एग्जाम 2 दिसंबर से होगा और फिर आपकी भी डेट जल्दी ही आने वाली है। और अगर आपने अभी तक हमारा पेड कंटेंट नहीं लिया है तो अभी भी आपके पास समय है, मौका है, कम शब्दों में कम समय में अच्छा करने के लिए आप ये कंटेंट हमारा ले सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, प्रोसेस आप सभी को पता है। आपको 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जिसमें आपको फुल कंटेंट प्रोवाइड करा, कराया जाता है। टॉपिक वाइज कंटेंट रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर रहेंगे, क्वेश्चन आंसर रहेंगे। और नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से मार्केट से कोई भी कॉपी, किताब, क्वेश्चन बैंक, मॉडल पेपर कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं रह जाती है। 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन लीजिए। तो स्कूल वातावरण को कौन-कौन से फैक्टर्स है जो प्रभाव, प्रभावित करते हैं, समझिए पॉइंट को। स्कूल में अधिगम जो लर्निंग है एक व्यापक प्रक्रिया है, बिल्कुल इट्स अ ब्रॉड प्रोसेस है ना लर्निंग का। इस प्रक्रिया की सफलता केवल प्रभावशाली शिक्षण पर ही नहीं वरन अनेक सामूहिक कारकों पर निर्भर करती है। ऐसा नहीं है कि आपकी जो लर्निंग है उसके लिए क्या हो, इफेक्टिव टीचिंग हो, यानी कि अगर टीचिंग अच्छी है तो अधिगम अच्छा होगा। सिर्फ इतना ही जरूरी नहीं है, बल्कि बहुत सारे फैक्टर्स हैं, वो अगर अधिगम के अनुकूल नहीं होंगे तो अधिगम सुचारू रूप से जो है नहीं चल पाएगा। शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यवस्तु, स्कूल की व्यवस्था, वातावरण इत्यादि से संबंधित अनेक कारक। आ, स्टूडेंट्स पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं कि नहीं है, उनका सब्जेक्ट में रुचि है कि नहीं है, पाठ्यक्रम उनके अकॉर्डिंग है कि नहीं है, टीचर की टीचिंग मेथड, टीचर का टीचिंग मेथड किस तरीके का है, स्कूल की व्यवस्था कैसी है, वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है, क्या आपको क्लास में यदि गर्मी का मौसम है तो उचित आपको हवा की व्यवस्था, पंखे की व्यवस्था है कि नहीं है, प्रॉपर लाइट मिल रही कि नहीं मिल रही क्लास में, जो ब्लैक बोर्ड पे टीचर लिख रहा है वो आपको विजिबल है कि नहीं है, दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, ठीक है। अनेक कारक स्कूल उसके स्वरूप और गति के निर्धारक के रूप में रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनका प्रभाव हमारी लर्निंग पर पड़ता है। और फिर देखिए कुछ कारक ऐसे होते हैं, देखिए ये कारक मुख्य रूप से चार होते हैं जिनका बालक के अधिगम पर प्रभाव पड़ता है। अधिगम का मतलब लर्निंग पर। क्या? एक तो शिक्षार्थी से संबंधित कारक यानी कि विद्यार्थी से संबंधित कारक होते हैं, फिर टीचर से संबंधित फैक्टर्स होते हैं, फिर हमारे सब्जेक्ट्स से, और फिर तीसरा है लर्निंग जो व्यवस्था है उससे। देखिए शिक्षार्थी से संबंधित कारक क्या क्या हो सकते हैं। बालक जब पहली बार विद्यालय में प्रवेश करता है तो उस पर घर का वातावरण छाया रहता है। बिल्कुल भाई, शुरुआत में हम विद्यालय में जाते हैं, है ना, कभी पेरेंट्स छोटे बच्चे को दोपहर से ले आते हैं, कभी दो घंटे पढ़ा करके ले आते हैं, यानी शुरुआत में बालक का घर का ही वातावरण छाया रहता है, वही चीज़ें वो वहाँ भी चाहता है जो उसे वहाँ नहीं मिल पाती हैं, तो शुरुआत में उसको प्रॉब्लम क्रिएट होती है, लेकिन धीरे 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 वो विद्यालय के वातावरण में ढल जाता है। विद्यालय प्रांगण में आने पर उसके मन में अनेक जिज्ञासाएं उठती हैं जिनको वो शांत करना चाहता है, बहुत सारी चीज़ों को जानना चाहता है, सीखना चाहता है, है ना। उसे नवीन वातावरण में समायोजन करना होता है, एक नया एटमॉस्फेयर जाकर के उसको विद्यालय में मिलता है जहां उसे अब धीरे धीरे एडजस्ट करना होता है। ऐसी स्थिति में अधिगम क्रिया अनेक कारकों से प्रभावित होती है। भाई शुरुआत में आपके बच्चे, आप मान लीजिए छोटा बच्चा भी स्कूल से स्कूल गया है तो कभी कभी जो है कि रोता है, घर से ही नहीं जाता है, कभी स्कूल में रो रहा है तो स्कूल से फोन आ गया कि बच्चे को ले जाओ, है ना। ऐसी कंडीशन शुरुआत में आती रहती है, फिर वही बच्चा धीरे धीरे कंटिन्यू स्कूल जाने लगता है। बालक की अगर बात करें तो बालक किसी भी क्रिया को सीखने का केंद्र बिंदु होता है। बिल्कुल कोई भी चीज़ है उसको सीखने का जो केंद्र बिंदु है वो कौन है? वह बालक ही है। ओके, शिक्षा का उद्देश्य बालक का सर्वांगीण विकास करना है। सर्वांगीण विकास का मतलब है कि बालक बालक का मानसिक विकास हो, शारीरिक विकास हो, भावनात्मक विकास हो, संवेगात्मक विकास हो, चरित्र का विकास हो, हर तरीके का डेवलपमेंट बालक के अंदर होना चाहिए। ओके, और इसी पॉइंट ऑफ व्यू से बालकों की रुचि, योग्यता, क्षमता, व्यक्तिगत जो उनका अंतर होता है, व्यक्तिगत भिन्नता होती है, बुद्धि आदि के आधार पर जितनी भी क्रिया संपन्न कराई कराई गई है वो इफेक्टिव सिद्ध होती है। बालक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का आधार है, इसलिए उस उसके अभाव में अधिगम की कल्पना नहीं की जा सकती। अगर बालक के अभाव में अधिगम नहीं हो सकता तो इसलिए बालक इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात है सीखने की इच्छा, इसको हम कहते हैं विल टू लर्न, यानी कि सीखने की इच्छा होनी चाहिए भाई, तभी तो बालक सीख पाएगा। बालकों को नया ज्ञान देने से पहले ये बहुत आवश्यक है कि उनमें सीखने के प्रति जिज्ञासा उत्पन्न की जाए। सीखने के प्रति उन, उनकी विल पावर होनी चाहिए, इच्छा होनी चाहिए, जिज्ञासा होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा होने पर विद्यार्थी प्रतिकूल परिस्थितियों में भी किसी बात को सीखने में सफल हो जाता है। देखिए, जिस चीज़ में हमको इंटरेस्ट है, जिसके प्रति हम सीख, जिसको हम सीखना चाहते हैं, है ना, उनको हम अगर परिस्थितियां हमारे अनुकूल नहीं है, फिर भी हम उनको सीख लेंगे। लेकिन जिसको सीखने की इच्छा नहीं है, जिज्ञासा नहीं है, वो फिर चाहे कितनी भी कितना भी आसान हो, हम उसको नहीं सीख पाएंगे, है ना। तो सीखने की इच्छा के अतिरिक्त छात्रों का आकांक्षा स्तर भी उच्च कोटि का होना चाहिए, जिससे बालक कठिन तथ्यों को भी आसानी से आसानी से समझ पाए। आगे बढ़ते हैं, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य की बात करेंगे। देखिए, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य ये भी तो बहुत आवश्यक है कि बालक का फिजिकल और मेंटल हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। सीखने से पहले बालक का शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहना भी नितांत आवश्यक है। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। यदि आपका शरीर स्वस्थ है, ठीक है, तो आपका मस्तिष्क भी स्वस्थ रहेगा। ये दोनों चीज़ें बहुत आवश्यक हैं, सीखने के लिए स्वस्थ होना जरूरी है, नितांत आवश्यक है। क्यों? क्योंकि बालक का बालक के ध्यान, रुचि और एकाग्रता पर इन सब चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। किसी भी प्रकार की मानसिक विकृति यदि है, बालक टेंशन है, उसका टेंशन में है, उसका सर दर्द हो रहा है या और प्रॉब्लम है, शारीरिक रुग्णता यानी कि शरीर में कोई रोग है, है ना, कोई कष्ट है, कोई पीड़ा है, या फिर वो मानसिक तनाव है उसको, इसका प्रत्यक्ष प्रभाव बालकों के अधिगम पर प्रतिकूल पड़ता है। ये सब चीजें हैं तो बालक अच्छे तरीके से अधिगम नहीं कर पाएगा। शारीरिक और मानसिक रूप से जो बालक अस्वस्थ होता है वो बहुत जल्दी थकान भी महसूस करने लगता है। अब हम बात करेंगे मोटिवेशन की, यानी कि अभिप्रेरणा भी बहुत जरूरी है। देखिए, सीखने के प्रोसेस में जो मोटिवेशन है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। यदि बालक को किसी नए ज्ञान अथवा किसी नए काम को सीखने के लिए प्रेरित नहीं किया जाता तो वो उस क्रिया में या उस काम में इंटरेस्ट भी नहीं लेगा। हम लोग भी कभी-कभी लगता है कि यार सब बेकार है, कुछ नहीं है, हमसे ना हो पाएगा, ये सब चीज़ें कभी-कभी हम लोग निगेटिव फील करने लगते हैं। और फिर अगर हमको कोई मोटिवेट कर देता है या हमको कोई मोटिवेशनल वीडियो दिखा देता है तो फिर हमारे अंदर से एक आग उठ पड़ती है, नहीं हम भी कर सकते हैं, जब ये कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते, हम तो इससे कई लाख गुना बेहतर हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हम मोटिवेट हो गए, अब हमारी फिर से इच्छा है कि हम उस काम को करें, ओके। तो कभी-कभी डीमोटिवेट लोग हो जाते हैं, यहाँ पे भी वही चीज़ है, अगर बालक मोटिवेट नहीं है, ठीक है, अभिप्रेरित नहीं है सीखने के लिए, तब भी हम उसको नहीं सिखा सकते। तो अभिप्रेरणा भी बहुत आवश्यक है। अभिप्रेरणा से सीखने की इच्छा प्रबल हो जाती है। आपको मोटिवेट कर दिया गया, अरे तुम भी कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते, देखो वो जब कर गया, शर्मा जी का लड़का कर गया, वो तो इतना रद्दी बेकार था, तुम क्यों नहीं कर सकते, तुम तो बहुत अच्छे हो और तुम ही तो हो जो ये काम कर सकते हो। यहाँ पे हमारी इच्छा फिर से प्रबल हो जाएगी।
अभिप्रेरणा उत्पन्न करने के लिए यह आवश्यक है कि बालक को उसका लक्ष्य स्पष्ट कर दिया जाए कि देखिए, अगर तुमने पढ़ाई नहीं की, तुम्हारे अच्छे नंबर नहीं आए तो तुम सरकारी टीचर नहीं बन पाओगे, फिर तुम कैसे अपने घर का बोझ उठा पाओगे, कैसे अपनी फैमिली को तुम चलाओगे, है ना, सारी सुख सुविधाएं फिर तुम कैसे ले पाओगे। लक्ष्य उसका स्पष्ट कर देना चाहिए। अगर तुम पास नहीं हो पाए, सरकारी टीचर नहीं बन पाए तो क्या होगा, जिंदगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सीखने का समय और अवधि जरूरी है। सीखने का समय और अवधि, देखिए अगर छात्र अधिक देर, अगर छात्र अधिक देर तक किसी क्रिया को करता है, किसी काम को ज्यादा देर तक करता है, तो जाहिर सी बात है वो थक जाता है या थकान का अनुभव करने लगता है। और थकान अनुभव होने से अधिगम की प्रक्रिया में शिथिलता उत्पन्न हो जाती है, लर्निंग स्लो हो जाती है। विद्यालय में समय चक्र बनाते समय, समय चक्र का मतलब है जो टाइम पीरियड बनाया जाता है, पीरियड जो बनाए जाते हैं, इस बात का भी ध्यान रखा जाता है कि पहले कठिन विषय बाद में सरल विषय पढ़ाया जाए। अक्सर विद्यालयों में आपने देखा होगा कि जो मैथ्स सब्जेक्ट होता है, मैथ्स है और साइंस सब्जेक्ट है, ठीक है, ये सब्जेक्ट्स हमेशा हाफ टाइम से पहले रखे जाते हैं, या और भी कोई टफ सब्जेक्ट है तो उसको हाफ टाइम से पहले रखा जाता है, क्योंकि बालक घर से आता है तो एकदम कतई फ्रेश होता है, ताज़ा होता है, वो इन सब्जेक्ट्स को अच्छे से समझ पाएगा, क्योंकि यहाँ पे उसको लगाना होता है दिमाग। बाकी सब्जेक्ट्स हैं, हिंदी है, इंग्लिश है, ये सब जो आसान सब्जेक्ट है इनको रखा जाता है हाफ टाइम के बाद, क्योंकि वहां पे बालक थोड़ा सा थक जाता है। तो क्या होना चाहिए, जो कठिन विषय है उनको आप हाफ टाइम से पहले रखिए, जो टफ सब्जेक्ट है उनको हाफ टाइम के, सॉरी, जो कठिन है वो पहले, जो आसान है वो हाफ टाइम के बाद। चलिए बात पूरी हुई। शिक्षक से संबंधित भी कारक होते हैं जिनका प्रभाव पड़ता है। नंबर एक, पहली बात तो देखिए विषय का ज्ञान। विषय का पहला पॉइंट क्या है, विषय का ज्ञान। ये क्या है, ये कहता है, ये क्या कहता है कि अध्यापक का किसी विषय से संबंधित ज्ञान, अनुभव, योग्यता आदि छात्रों के लर्निंग को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। अगर अध्यापक को अपने विषय की गहन जानकारी नहीं है तो वो छात्रों को बहुत कुछ नहीं दे सकता, सिर्फ उतना दे सकता है जितना उसके सामने है, है ना। उसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझा नहीं सकता, अलग-अलग टीचिंग मेथड्स का यूज नहीं कर सकता। इसके विपरीत अगर अध्यापक को अपने विषय का पूर्ण ज्ञान है तो वो सेल्फ कॉन्फिडेंस उसका अच्छा होता है, आत्मविश्वास के साथ छात्रों को नई नवीन ज्ञान देने में सक्षम होगा और उसका जो टीचिंग होगी वो भी बहुत इफेक्टिव होगी। ओके, तो ये विषय का ज्ञान बहुत जरूरी है। शिक्षक का व्यवहार भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बालकों को सिखाने में।
शिक्षक का व्यवहार छात्रों के सीखने को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। शिक्षक में आदर्श शिक्षक के सभी गुण होने चाहिए। उसका व्यवहार, उसका व्यवहार, यदि कोई बालक नहीं सीख पा रहा है तो उसको कोई बालक बार-बार पूछ रहा है तो आप बार-बार उसको समझाएंगे, अलग-अलग तरीके से समझाएंगे, ठीक है। और आप थोड़ा साइकोलॉजिकल होना चाहिए। यदि कोई बालक रोज लेट आ रहा है या मायूस है तो आप उससे पूछिए कि आखिर आपको समस्या क्या है, है ना। थोड़ा फ्रेंडली होना चाहिए। और आप मॉडर्न टीचर तो वैसे ही फ्रेंडली हो गए हैं। उसके व्यवहार में सहानुभूति, सहयोग, समानता, किसी बालक को ये ना देखे कि ये अमीर घर से आता है, है ना, ये गरीब घर से आता है, इसको छोड़ो, या इसके पिताजी तो हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं तो उस पर ज़्यादा फोकस हो रहा है। आप सभी को समान मानिए। शिक्षण कला में निपुणता होनी चाहिए, प्यारी भाषा बोलने वाला हो आदि गुण यदि हैं तो छात्र कक्षा वातावरण में सहज रूप से सब कुछ सीख सकेंगे। लेकिन अगर शिक्षक का व्यवहार बहुत ज़्यादा कठोर है, मान लीजिए कठोर, अत्यंत कठोर है, तो छात्र उसकी कक्षा से भागने लग जाते हैं कि ये टीचर बहुत स्ट्रिक्ट है, आज वो ना आए, है ना। ऐसे जो स्ट्रिक्ट टीचर या जो ऐसे टीचर्स जिनसे डर लगता था, ऐसा मन करता था कि बस भगवान ये ना आए, आज ना आए, और जिस दिन नहीं आते थे उस दिन बल्ले बल्ले। दूसरी बात है, अध्यापक को सभी छात्रों से एक जैसा ही व्यवहार करना चाहिए ताकि छात्रों के मन में उसके प्रति दुर्भावना पैदा नहीं होनी चाहिए। मनोविज्ञान का ज्ञान, मनोविज्ञान का ज्ञान देखिए, कहा गया है कि शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान एक अध्यापक के लिए अनिवार्य होता है। उसे, जैसे मैंने अभी कहा, साइकोलॉजिकल उसको होना चाहिए। ब-, उसे बाल विकास प्रक्रिया, वंश क्रम, व्यक्तिगत भेद की हम सभी में अंतर होता है, बालक का इंटरेस्ट अलग-अलग होता है, उसकी योग्यता क्षमता अलग-अलग होती है, उसी हिसाब से हम उसको सिखाएं। प्रेरणा सीखने के सिद्धांत आदि का ज्ञान भी उसको होना अत्यंत जरूरी हो जाता है। फिर बात करते हैं शिक्षण विधि की। शिक्षण की विधि जितनी अधिक वैज्ञानिक और इफेक्टिव होगी, उतनी ही सीखने की प्रक्रिया सरल और लाभप्रद हो जाएगी। बच्चों के संदर्भ में खेल विधि द्वारा सीखना, करके सीखना, निरीक्षण द्वारा सीखना, योजना विधि द्वारा सीखना, खोज विधि द्वारा सीखना आदि का अपना अलग-अलग महत्व है। तो टीचिंग मेथड आप जिस सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हैं उसके हिसाब से टीचिंग मेथड का यूज कीजिए। व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान भी परम आवश्यक है। भाई हर बच्चे, प्रत्येक छात्र की बुद्धि, उसकी रुचि, योग्यता, क्षमता सब अलग-अलग होता है, तो हर बालक को आप उसके अकॉर्डिंग सिखाइए। ये हो गए हमारे, क्या हो गए, ये टीचर से संबंधित कारक थे जिनको हमने समझा। ओके, और इससे पहले शिक्षार्थी से संबंधित कारक हमने समझा। अब तीसरा पॉइंट है पाठ्य वस्तु से संबंधित कारक, जिनका हमारे सीखने में, लर्निंग में प्रभाव पड़ता है। पाठ्य वस्तु से संबंधित कारक जो होते हैं ये क्या कहते हैं, देखिए नंबर एक तो विषय वस्तु की प्रकृति, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई।
नेचर ऑफ सब्जेक्ट मैटर, विषय वस्तु की प्रकृति अधिगम प्रक्रिया को पूर्ण रूप से प्रभावित करती है, जो भी लर्निंग प्रोसेस चल रहा है कि आखिर जो सब्जेक्ट है उसका नेचर कैसा है। सीखी जाने वाली विषय वस्तु अगर सरल है तो मध्यम श्रेणी का छात्र भी उसको आसानी से सीख लेगा, यानी कि जो ना तो पढ़ने में बहुत कमज़ोर है ना तो प्रतिभाशाली है, मध्यम श्रेणी का है, वो भी आसानी से उसको सीख लेगा। अगर जो सब्जेक्ट है वो बहुत कठिन है तो छात्रों को सीखने में कठिनाई का अनुभव होता है, ठीक है। और जो कठिन सब्जेक्ट है उसको याद करने में समय भी अधिक लगता है। जो स-, जो सरल सब्जेक्ट होता है वो आप बच्चा आसानी से पढ़ लेता है। इसके अतिरिक्त कविता है, गणित है, विज्ञान आदि की प्रकृति भिन्न होने के कारण भी अधिगम प्रक्रिया प्रभावी होती है। दूसरा है विषय वस्तु का आकार कितना है। विषय वस्तु का आकार अर्थात उसकी लंबाई और मात्रा भी छात्रों की अधिगम प्रक्रिया को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। छात्र प्राथमिकता के तौर पर पहले उन पाठों का अध्ययन करता है जो छोटे होते हैं, और जो सब्जेक्ट छोटा होता है उसको पढ़ने में मजा आता है, अरे जो तो जो है थोड़े ही पेजों की किताब है, छोटी किताब है, इसको हम जल्दी पढ़ डालेंगे, इसमें चैप्टर्स भी छोटे-छोटे हैं, है ना। लंबे लंबे पाठों से बचना चाहता है वो, और यही कारण है कि जब विद्यार्थी को ऐसे पाठों को पढ़ने के लिए विवश किया जाता है तो वो इनकी तैयारी उतनी तत्परता और मन लगाकर नहीं करता जितना कि छोटे पाठों को। तो जो विषय वस्तु जो भी सब्जेक्ट हो उसमें चैप्टर्स छोटे-छोटे होने चाहिए, सिलेबस भी उसमें कम होना चाहिए, ये जरूरी है। विषय वस्तु का क्रम की बात करेंगे। क्रम में क्या है, छात्र को पहले सरल विषय वस्तु पढ़ाई जाए, बाद में कठिन। ऐसा करने से यह कठिन पाठ्य वस्तु को भी आसानी से सीख सकेगा। उदाहरण प्रस्तुतिकरण, एग्जाम्पल्स बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। अगर हम किसी भी सब्जेक्ट को एग्जाम्पल देकर के समझाते हैं तो वो बहुत आसान हो जाता है। पाठ्यवस्तु को गहनता से समझने की दृष्टि से अध्यापक को विशिष्ट से सामान्य की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर अथवा उदाहरण से नियम की ओर शिक्षण से सूत्रों का प्रयोग करना चाहिए। भाषा शैली देखिए यहाँ पे है, आगे बढ़ते हैं। भाषा शैली, विषय वस्तु को अगर सरल भाषा में बालकों के समक्ष प्रस्तुत किया जाए तो वो सरलता से सीख लेते हैं। और वही हम भाई आसान शब्दों का यूज कीजिए, है ना, कठिन शब्दों का यूज करेंगे बालक कैसे उनको पकड़ पाएगा, समझ पाएगा। कठिन भाषा और लंबे लंबे वाक्य सीखने में अवरोध उत्पन्न करते हैं, इसलिए भाषा सरल, संक्षिप्त, सुबोध और प्रवाहमय बनाने का प्रयास करना चाहिए। यानी कि जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हैं उसकी लैंग्वेज आसान होनी चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं हम अधिगम व्यवस्था से भी संबंधित कुछ कारक होते हैं, उसके बाद फिर विद्यालय पर्यावरण के प्रकार समझेंगे। अधिगम व्यवस्था से संबंधित कारक पहला तो है संपूर्ण बनाम खंड विधि। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है संपूर्ण बनाम खंड विधि। आइए समझते हैं।
इस विधि की मुख्य विशेषता यह है कि इसके आधार पर विद्यार्थी अपनी जो स्मरण शक्ति है वो बढ़ा सकता है। संपूर्ण विधि के अंतर्गत विद्यार्थी समस्त पाठ्य वस्तु को एक ही साथ याद कर लेता है। क्या करता है? संपूर्ण पूरी पाठ्य वस्तु को एक ही साथ याद कर लेता है, जबकि खंड विधि में संपूर्ण पाठ्य वस्तु को छोटे-छोटे अंगों में विभक्त करके बांट करके एक एक खंड याद कर लेता है, है ना। देखिए, जैसे कुछ विद्यार्थी तो संपूर्ण विधि, संपूर्ण का मतलब यह है कि आपने क्या किया, पूरे सब्जेक्ट को, इसमें समस्त पाठ्य वस्तु पूरे सब्जेक्ट को एक ही साथ आपने याद कर लिया। कुछ विद्यार्थी संपूर्ण विधि को अच्छा मानते हैं, तो कुछ कहते हैं कि टुकड़ों में अगर खंड करके उसको पढ़ो तो छोटा-छोटा हो जाता है, हमको जल्दी याद हो जाता है, हम लंबे समय तक उसको याद रख पाते हैं। तो कुछ जो है वो संपूर्ण को अच्छा मानते हैं, कुछ खंड विधि को अच्छा मानते हैं। ओके, लेकिन अधिकांशतः संपूर्ण विधि को ही बेहतर मानते हैं। ओके, तो ये, अ, संपूर्ण बनाम खंड है। उपविषय बनाम संकेंद्रीय विधि, ये क्या है? इस विधि के अंतर्गत विभिन्न कक्षाओं के लिए बालकों के मानसिक स्तर और आयु के अनुसार उपविषय निर्धारित किए जाते हैं और ये उपविषय पूर्णतया उसी कक्षा अथवा कक्षाओं में समाप्त भी कर दिए जाते हैं। दूसरी बात है संकेंद्रीय विधि। संकेंद्रीय विधि के अंतर्गत किसी भी उपविषय को किसी कक्षा विशेष में पढ़ा करके पूर्णतया समाप्त नहीं कर दिया जाता, बल्कि बालकों की आयु और मानसिक स्तर के अनुकूल उस उपविषय के केवल उतने ही कठिन प्रश्न हल कराए जाते हैं जिन्हें बालक आसानी से समझ पाए। ज-, अब जैसे यहाँ पे बात हुई उपविषय की, उपविषय जैसे जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग, ये प्राइमरी कक्षा में समीकरण, ब्याज, समानुपात इत्यादि, इनको क्या है जूनियर हाई स्कूल की कक्षाओं में पूर्णतः पढ़ा दिया जाता है और बाद की जो कक्षा हो, कक्षाएं होती हैं उनमें इन्हें फिर बिल्कुल भी नहीं पढ़ाया जाता, लेकिन इन विषय, विषयों के प्रश्नों को हल करने का पर्याप्त अभ्यास उसी स्तर पर करा दिया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है संकलित बनाम वितरित विधि। इसको इंग्लिश में कहते हैं मैस्ड वर्सेस डिस्ट्रीब्यूटेड मेथड। संकलित विधि के अंतर्गत संपूर्ण विषय वस्तु को एक ही सत्र में बिना किसी अंतराल या विश्राम के समाप्त कर दिया जाता है, एक ही सत्र में। ओके, जबकि जो वितरित है इस विषय वस्तु में अंतराल लग करके विश्राम दे करके धीरे धीरे समाप्त कराया जाता है। सक्रिय बनाम निष्क्रिय विधि। देखिए, विद्यार्थी पाठ्य वस्तु को दो तरीकों से याद करता है। प्रथम है सक्रिय विधि, दूसरा है निष्क्रिय विधि। जो सक्रिय विधि है, सक्रिय विधि से मतलब यह है कि इसके अंतर्गत विद्यार्थी किसी पाठ्य वस्तु को जोर जोर से या धीमी धीमी बोल बोल करके याद करने का प्रयास करता है। और जो पैसिव मेथड है, इसके अंतर्गत विद्यार्थी पाठ्य वस्तु को मन ही मन पढ़ करके कंठस्थ करने का प्रयास करता है। ओके, ये हमारे क्या थे, ये जो, अ, क्या कहते हैं, कारक हैं जिनका हमारे अधिगम पर प्रभाव पड़ता है। स्कूल वातावरण को प्रभावित करने वाले कारक हैं, जिसमें शिक्षक से संबंधित कारक होते हैं, शिक्षार्थी से संबंधित कारक होते हैं, पाठ्य वस्तु से संबंधित कारक और अधिगम व्यवस्था से संबंधित कारक हमने इसमें समझे। अब बात आती है विद्यालय पर्यावरण के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। जो प्रकार हैं इनको हम कोशिश करते हैं, नहीं अच्छा इसी क्लास में ख़त्म करते हैं, फिर जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें समय तालिका पढ़ेंगे। आइए विद्यालय पर्यावरण के प्रकार देखिए। विद्यालय में प्र, प्र, प्रधानाध्यापक, प्रबंधन अथवा अध्यापकों, कर्मचारियों, छात्रों आदि में अंतःक्रिया, संप्रेषण व कार्य करने की शैली के आधार पर हॉलपिन और क्राफ्ट के अनुसार विद्यालय पर्यावरण को छह भागों में विभाजित किया गया है। विद्यालय पर्यावरण को छह भागों में, जिसमें आता है आपका मुक्त पर्यावरण, ओपन क्लाइमेट, स्वायत्त या जनतंत्रीय पर्यावरण जिसको ऑटोनोमस या फिर डेमोक्रेटिक क्लाइमेट कहते हैं, नियंत्रित पर्यावरण जिसको कंट्रोल क्लाइमेट कहते हैं, परिचित पर्यावरण फैमिलियर क्लाइमेट, पितृवत पर्यावरण पैटर्नल क्लाइमेट, बंद पर्यावरण क्लोज्ड क्लाइमेट। सबसे पहले तो समझिए मुक्त पर्यावरण क्या होता है। इस पर्यावरण में सभी सदस्यों का मनोबल ऊंचा होता है। क्या होता है? मुक्त पर्यावरण में सभी सदस्यों का क्या होता है? मनोबल ऊंचा होता है। उन पर किसी प्रकार का अनावश्यक कार्यभार नहीं होता। शिक्षक जो होता है वह शिक्षक अपने कार्य से संतुष्ट होते हैं। पर्यावरण इस प्रकार का होता है जिसमें कठिनाइयों को दूर किया जाता है और निराशाओं से ऊपर उठने की प्रेरणा भी यहाँ पे मिलती है। प्रधानाध्यापक जो होता है इसमें स्वयं कठिन काम करके आदर्श ही उपस्थित नहीं करता, बल्कि परिस्थितियों के अनुसार शिक्षकों की आलोचना भी इसमें करता है। और क्या कहें, मतलब इसमें परिणाम जो रिजल्ट्स होते हैं उन पर अधिक आग्रह नहीं होता, बल्कि उनका आग्रह मानवीय संबंधों को बनाए रखने में होता है। इस प्रकार प्रधानाध्यापक विद्यालय की संपूर्ण परिस्थितियों पर नियंत्रण रखता है ओपन क्लाइमेट में। जो स्वायत्त या जनतंत्रीय पर्यावरण है, इस पर्यावरण में शिक्षक मिलकर काम करते हैं। इसमें जो टीचर्स होते हैं मिलकर के काम करते हैं और उद्देश्य, जो भी उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं उनको तेजी से प्राप्त करने का प्रयास भी करते हैं। ठीक है, और अधिक काम से उन्हें उनकी प्रगति में किसी व्यवधान की अनुभूति नहीं होती है, क्योंकि सभी मिलकर के काम कर रहे हैं। प्रधानाध्यापक इस प्रकार के नियम और विधियां बना देता है इसमें, जिससे टीचर्स का जो कार्य है, जो काम है, वो सुविधापूर्वक आराम से संपन्न हो जाए। शिक्षकों को कार्य करने की पूर्ण स्वतंत्रता इसमें दी जाती है और जो प्रिंसिपल होता है वो इस बात से संतुष्ट होता है कि टीचर अपना अपना काम कर रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा स्वतंत्र या जनतंत्रीय पर्यावरण होता है। फिर आता है हमारा नियंत्रित पर्यावरण, कंट्रोल्ड क्लाइमेट। इस पर्यावरण में सबसे अधिक महत्व अचीवमेंट्स पर दिया जाता है, उपलब्धियों पर दिया जाता है, चाहे इसका प्रभाव अन्य प्रशासनिक पक्षों पर गलत ही क्यों ना पड़े।
शिक्षक प्रधानाध्यापक के निर्देशों के विपरीत नहीं जाते। जो टीचर्स होते हैं वो प्रिंसिपल ने जो निर्देश दे दिया, जो इंस्ट्रक्शन दे दिया, वो उसी पर काम करेंगे, उसके अपोजिट नहीं जाते हैं। और वे व्यक्तिगत रूप से भी काम संपाद संपादन में योगदान देते हैं। इसमें कागजी कार्रवाई ज़्यादा होती है नियंत्रित पर्यावरण में, जिससे टीचर्स को अपने ऊपर कार्यभार की जो है उनको ज़्यादा लगता है कि ज़्यादा काम है हम पर, क्योंकि इसमें कागजी कार्रवाई ज़्यादा होती है। चौथा पॉइंट आता है परिचित पर्यावरण। परिचित पर्यावरण जिसको हम फैमिलियर क्लाइमेट कहते हैं, इसमें प्रशासन और शिक्षकों के बीच फ्रेंडली रिलेशन होता है। टीचर शिक्षक कार्य उपलब्धियों पर बहुत कम ध्यान देते हैं। शिक्षक जो है वो काम की उपलब्धि कितनी रही इस पर बहुत कम ध्यान देते हैं। प्रधानाध्यापक का शिक्षकों के कार्य कलापों पर बहुत कम नियंत्रण होता है। टीचर्स में जो है संतुष्टि औसत होती है, यानी बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन नहीं होता। प्रधानाध्यापक की मुख्य विचारधारा होती है कि सब एक परिवार की तरह रहें, प्रत्येक समूह के सदस्य मिलकर के काम करें, लेकिन व्यक्तियों में कार्य के प्रति उदासीनता होती है। प्रधानाध्यापक जो है वो समूह के साथ रहता है और वो काम पर अधिक बल नहीं देता है। वो ये चिंता नहीं करता कि टीचर अपना काम सही प्रकार कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। इस प्रकार वो टीचर्स के काम के मूल्यांकन पर बहुत कम ध्यान देता है। लेकिन मुख्य बात यह है कि टीचर उस पर विश्वास करते हैं और वो टीचर्स के कल्याण में रुचि भी रखता है। फिर आता है हमारा पैटर्नल क्लाइमेट। पैटर्नल क्लाइमेट का मतलब पैतृवत पर्यावरण जो है, इसमें प्रधानाध्यापक टीचर्स पर कंट्रोल नहीं रख पाता और ना ही उनकी सामाजिक आवश्यकताओं को पूरा कर पाता है। वो अधिकतर प्रशासनिक और औपचारिक कार्यों में व्यस्त रहता है। शिक्षक मिलकर काम नहीं करते बल्कि समूहों में इसमें बटे रहते हैं, ग्रुप्स में बांट दिया जाता है उनको। और प्रिंसिपल ये मानता है कि विद्यालय का जो वरिष्ठ व्यक्ति है और सबसे अधिक जानता है, ठीक है, यद्यपि वो शिक्षकों पर ध्यान इसलिए देता है जिससे उसकी सामाजिक संतुष्टि की पूर्ति हो सके। फिर आता है हमारा क्लोज क्लाइमेट, बंद पर्यावरण। इसमें कार्य उपलब्धियों और सामाजिक आवश्यकता में शिक्षकों को बहुत कम संतोष मिलता है। प्रधानाध्यापक शिक्षकों को निर्देश देने में समर्थ नहीं होता और ना ही उनके व्यक्तिगत कल्याण की ओर ध्यान देता है, अतः शिक्षक उसके साथ मिलकर के काम इसमें नहीं करते। तो इस तरीके से ये हमारा क्या था, ये कुछ ये हमारे विद्यालय पर्यावरण के प्रकार थे जिनको हमने समझा, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम समय तालिका को समझ पाएंगे। आज की क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड अगर नोट्स नहीं लिए तो फटाफट से इस नंबर पे 9628182649 पे मैसेज करके नोट्स आप ले सकते हैं। आपको फुल टॉपिक वाइज कंटेंट मिलता है, प्लस आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिल जाते हैं, आपको शॉर्ट प्लस लॉन्ग क्वेश्चंस मिल जाते हैं जिससे आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इतना कंटेंट आपको एक जगह मिल जाता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्लास बहुत जल्दी आएगी, सीरियल से प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, आप उनको देखिएगा। Thank you so much.